हेलो एवरीवन, आप सबका वेलकम है आपके अपने चैनल infra Design Hub में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे 22 फीट बाय 33 फीट की हाउस प्लानिंग हम किस तरीके से करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम इस प्लान का ओवरव्यू ले लेते हैं। इस प्लॉट के अंदर आपको दो फ्लोर्स मिलते हैं, ground floor and first floor. सबसे पहले यहाँ पे अगर हम ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ग्राउंड फ्लोर पर पार्किंग का प्रोविजन दिया गया है। ग्राउंड फ्लोर पर आपको बैक साइड की तरफ एक वॉशरूम मिलता है। इसके साथ साथ स्टेयर्स का भी जो प्रोविजन है वो आपका बैक साइड की तरफ से है। वहीं अगर फर्स्ट फ्लोर की बात करें, फर्स्ट फ्लोर पर आपको टू बेडरूम्स मिलते हैं, एक हॉल मिलता है, दो वॉशरूम मिलते हैं, एक किचन मिलता है, आपको एक बालकनी मिलती है। तो ये सभी चीजें आपको फर्स्ट फ्लोर पे मिलने वाली हैं। इस वीडियो के अंदर हम आपको प्लान के साथ साथ कॉलम की प्लेसमेंट भी बताएंगे कि इस प्लान के अंदर कॉलम कहाँ कहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। अगर आपको अपने घर का Floor Plan बनवाना है, थ्री डी फ्रंट एलिवेशन बनवाना है या Interior Design, स्ट्रक्चरल डिजाइनिंग या फिर एमईपी ड्राइंग्स, तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम आपको हेल्प करेगी आपका घर डिजाइन करने में। अब यहाँ पर हम डायमेंशंस की भी बात कर लेते हैं। वो हम देखेंगे जो हमारा डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर होता है उसके अंदर, जहां पर आपको इजीली इन सब की विड्थ आपको पता चल जाएंगी, तो वो हम ओपन कर लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पर हमने ग्राउंड फ्लोर के साथ साथ बाकी और भी ड्राइंग्स यहाँ पे बनाई हुई हैं, जैसे कि आपका कॉलम प्लेसमेंट भी है, यहाँ पे आपका स्ट्रक्चरल डिजाइनिंग भी आपकी यहाँ पे की हुई है। तो ये उन सब की आपकी ड्राइंग्स हैं। अब यहाँ पर हम इस Floor Plan का डिस्कशन कर लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो आपका प्लॉट है ये आपका तीनों साइड से कवर्ड है, मतलब कि आपके इस प्लॉट के तीनों साइड में आपके ऑलरेडी मकान यहाँ पे बने हुए हैं। अगर हम बात करें इस प्लॉट के फेसिंग की, तो जैसा कि आप यहाँ पे लेजेंड में भी देख पा रहे हैं, इस प्लॉट की जो फेसिंग है वो आपकी साउथ फेसिंग है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम इसके ग्राउंड फ्लोर पे डिस्कशन कर लेते हैं। ग्राउंड फ्लोर के अंदर एंट्री करने के लिए यहाँ पर आपको 10 फीट का वाइड मेन गेट दिया गया है, जो कि आपका सफिशिएंट है किसी भी फोर व्हीलर की एंट्री के लिए। प्लॉट के अंदर एंट्री करते ही यहाँ पर काफी बड़ा एक पार्किंग space दिया गया है। इस पार्किंग space के अगर हम डायमेंशंस की बात करें, इसकी जो लेंथ है, अगर लंबाई की बात करें तो ये आपकी रहने वाली है 23 फीट साढ़े सात इंची, और वहीं अगर हम इसके विड्थ की बात करें तो ये आपका रहेगा 20 फीट 6 इंची, यानी कि साढ़े बीस फीट। वहीं अगर हम बात करें आउटर बाउंड्री वॉल की, इस प्लॉट के आउटर बाउंड्री की वॉल की थिकनेस यहाँ पर 9 इंची ली गई है। वहीं इंटरनल वॉल की अगर थिकनेस की बात करें तो वो हमने साढ़े चार इंची प्लान की है। वहीं ग्राउंड फ्लोर के अंदर अगर हम बैक साइड की बात करते हैं तो बैक साइड में आपको यहाँ पे एक वॉशरूम मिलता है। इस वॉशरूम के अगर हम साइज की बात करें तो ये यहाँ पे रखा गया है 9 फीट बाय साढ़े चार फीट, साढ़े चार फीट इसकी विड्थ ली गई है और जो 9 फीट है वो इसकी लेंथ ली गई है। इस बाथरूम के वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक वेंटिलेटर का प्रोविजन किया गया है। अगर इसकी विड्थ की हम बात करें तो ये आपका 2 फीट का रहेगा। फर्स्ट फ्लोर को एक्सेस करने के लिए ग्राउंड फ्लोर के बैक साइड में स्टेयरकेस का प्रोविजन दिया गया है। स्टेयरकेस के लिए एक सेपरेट चैम्बर बनाया गया है जिसकी एंट्री आपकी गेट के थ्रू होती है। यहाँ पर अगर हम गेट के विड्थ की बात करें तो ये आपका साढ़े तीन फीट का गेट रहने वाला है। और स्टेयरकेस के अगर हम डायमेंशंस की बात करें तो इसकी जो डायमेंशंस हैं वो आपको लेजेंड में मिलेंगी। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो स्टेयर की विड्थ है, मतलब कि जो आपकी स्टेप्स होती हैं उनकी जो विड्थ है वो आपकी 3 फीट रखी गई है। यहाँ पर जो राइजर लिया गया है वो 7 इंची का लिया गया है और वहीं जो ट्रेड है वो आपका 10 इंची का लिया गया है।
ये हमने बात की ग्राउंड फ्लोर की। अब हम बात कर लेते हैं फर्स्ट फ्लोर की। फर्स्ट फ्लोर को एक्सेस करते ही यहाँ पर सबसे पहले आपकी एंट्री होती है आपके हॉल के अंदर। हॉल की यहाँ पे आप डायमेंशन देख सकते हैं। यहाँ पर जो हॉल का साइज है वो 16 फीट साढ़े आठ इंची बाय आठ फीट डेढ़ इंची लिया गया है। हॉल के अंदर आपको सोफा सेट के साथ साथ एक टीवी यूनिट भी यहाँ पे मिलता है। हॉल के अंदर अगर आप चाहें तो किचन के साथ साथ इस एरिया के अंदर आप डाइनिंग एरिया भी लगा सकते हैं। इस हॉल के थ्रू आपकी एंट्री होती है किचन के अंदर। किचन के अगर हम डायमेंशन की बात करें तो ये आपका रहने वाला है आठ फीट डेढ़ इंची बाय आठ फीट का, जो कि सफिशिएंट साइज का किचन है। किचन की अगर हम स्लैब की बात करें तो यहाँ पर आपको दो फीट की स्लैब मिलती है। वहीं अगर हम किचन के वेंटिलेशन की बात करें, किचन के वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे विंडो का प्रोविजन दिया गया है। विंडो की जो विड्थ है वो यहाँ पे चार फीट रखी गई है, जिसके थ्रू किचन के अंदर एयर का सर्कुलेशन बना रहेगा। हॉल के साथ साथ यहाँ पर आपको अटैच्ड बाथरूम भी मिलता है। यहाँ पे बाथरूम के अगर हम साइज की बात करें तो ये आपका रहेगा चार फीट साढ़े सात इंची बाय सात फीट का। इस बाथरूम के वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक डक्ट का प्रोविजन दिया गया है। यहाँ पर ढाई फीट बाय डेढ़ फीट के डक्ट का प्रोविजन दिया गया है, जो वॉशरूम के अंदर प्रॉपर एयर का सर्कुलेशन करेगा। वहीं अगर हम बात करें बेडरूम्स की तो फर्स्ट फ्लोर पे आपको दो बेडरूम्स मिलते हैं और दोनों बेडरूम का जो एक्सेस है वो आपको हॉल के थ्रू मिलता है। यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे फर्स्ट बेडरूम की, जो आपको घर के बैक साइड की तरफ मिलता है। यहाँ पर आपको नौ फीट बाय ग्यारह फीट का एक बेडरूम मिलता है। इस बेडरूम के अंदर आप इजी डबल बेड रख सकते हैं। इस डबल बेड के जस्ट फ्रंट वॉल पे आपको एक टीवी यूनिट भी मिलता है। इसके अलावा इस बेडरूम के साथ साथ आपको यहाँ पे एक अटैच टॉयलेट भी मिलता है। इस वॉशरूम के अगर हम साइज की बात करें तो ये चार फीट बाय सात फीट रहने वाला है। इस वॉशरूम का जो वेंटिलेशन है वो भी आपका डक्ट के थ्रू होगा। इस बेडरूम को अगर आप चाहें तो मास्टर बेडरूम भी बना सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इस घर को प्लान करते समय वेंटिलेशन का प्रॉपर ध्यान रखा गया है। वहीं अब हम बात करते हैं हमारे सेकंड बेडरूम की, जो आपको घर के फ्रंट पे मिलता है। इस बेडरूम की एंट्री भी आपकी हॉल के थ्रू होती है। इस बेडरूम के अगर हम साइज की बात करें, इस बेडरूम का साइज 12 फीट बाय 10 फीट डेढ़ इंची प्लान किया गया है। इस बेडरूम के साथ साथ यहाँ पर आपको अटैच्ड बालकनी भी मिलती है। इस बालकनी की जो विड्थ है वो यहाँ पे तीन फीट रखी गई है, जो आपके प्लॉट एरिया के अंदर ही कवर की गई है। इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए बालकनी के साथ साथ यहाँ पर आपको एक विंडो का प्रोविजन भी दिया गया है। इस विंडो की अगर हम विड्थ की बात करें तो ये आपकी पांच फीट रहने वाली है, जो एक काफी बड़ी विंडो यहाँ पे आपको मिलती है। अब यहाँ पर हम बात कर लें तो कॉलम प्लेसमेंट की, कि अगर आप इस तरीके का Floor Plan बनाते हैं तो यहाँ पे कॉलम का प्लेसमेंट किस तरीके से होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कॉलम का प्लेसमेंट है वो आपका किस तरीके से किया गया है। ये हमने देखा 22 फीट बाय 33 फीट का प्लॉट किस तरीके से प्लान किया गया है। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी आपको बताया था, अगर आपको ये प्लान डाउनलोड करना है या फिर जो भी मैंने आपको ड्राइंग्स दिखाई, अगर आपको ये कंप्लीट सेट अगर आपको डाउनलोड करना है तो इसका जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you.